जेदी आप पलवर में चाहते हैं किसी भी इस्तरी के दिल में अपने लिए महबत पैदा कर दे ताकि वो इस्तरी आपसे महबत करे और रूठा हुआ प्यार भी वापस आ जाए रूठा हुआ प्यार मान जाए तो आप रात को सोते समय अपने दाहिने हथेली के बीच वाले उ लिए मोहबत भरना सुरो हो जाएगा बस आप ए छोटी सी वोशिकन टुटका कर दीजिएगा रात को सोते समय अपने दाहिने हथेली के बीच वाले उंगली का थोरी सी मतरा में नाकुन काटना है और आपको सोते समय बस इसको क्या कर देना है ताकि सुवह सही वो इस्तरी आपके पीछे पर जाए आपसे मोहबत कने लगे आये बताते हैं यह बहुत ही आसान है हर कोई कर सकता है यह आजमा गया है और सिर्फ जाद से जादा दो चार मिनट का समय ही आपको लगेगा और वो इस्तरी आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी दिखिएगा प्यार में ना ना करने वाले इस्तरी भी आपको प्यार में हाँ बोलेगी वो खूद चल कर आपके पास आएगी आपको वह आँ पर जानी की जरुवात नहीं है बस अपने घर बैठे रात को सोते समय दाहिने हतेली के बीच वाले उंली का नाखुन थोरी सी मातरा में काटना है और बस यह थोरी सी मातरा में टूटका करके सो जाना है टूटका को कैसे करना है ताकि सुवा से हैं यानकि अगले दिन से ही वह आपके पीछे पर जाए आपसे महबत करने लगे आए बताते हैं देखिए किसी भी लड़का को अपने वस्मे करना हो या किसी भी लड़की को वस्मे करना हो आप आसानी से इसका प्रियोग कर सकते हैं आईए बताते हैं उसके पहले यदिया आप मर्चानल पर नए हैं अभी तक में चानल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजीगा तक हम जितने भूर रहेंगी सबसे पहला आपके पास में जाएगा दाहीने हतेली के बीच वाला उंगली हमेशा याद रखिएगा बाए हतेली के नहीं लिजिएगा सिर्क दाहीने हतेली का रात को सोतिस में जब ही आप सोने जाते हैं चाहे 10 बज़े रात हो, 12 बज़े रात हो, 3 बज़े रात हो, जब ही आप सोने जाते हैं, आप अपने दहिने हतेली के बीच वाले उंगली का नाखुन तोड़ी से मतरा में काट लीजिएगा, और इस नाखुन को क्या करना है, पानी में रखना है, एक गिलास पानी रख लीजिए और उसको नाखुन को उसमें रख देना है, और उस गिलास को क्या करना है, अपने उसी कमरे में कहीं पर भी रख दीजिए, अराम से बस सो जाईए, अगले दिन सुबह आपको जल्दी उसके बाद में आपको क्या करना है उस नाखुन को क्या करना अपने सर से सात बर उल्टा घुमा करके उसको किसी चोरह पिले जा करके जला देना है और जो पानी बचेगा उसको अपने माथे पे डाल करके उसको क्या करना है चेहरा धो लेना है उसके बाद में उस इस्तरी के स का में शिर्ण एक बार चले जाएए जैसे हो इस त्री आपको देखेगी उसके दिल में आपके लिए मुहबद भर्ना सुरू हो जाएगा वो खुद पर खुद आपसे महबत करना सुरू कर देगी आपके बिना नहीं रहा पाएगी जो भी इस्तरी आपके दिलो दिमाग में हैं बैठी हुई है जिसके बिना आप नहीं रहा पा रहे हैं वो इस्तरी भी आपके प्यार में बेचैन हो जाएगी आपको याद करना सुरू कर देगी बस ध्यान देना है कि जो नाखोन होगा उसको किसी चोराये पे ले जाकर जला देना है और जो पानी होगा उस पानी को अपने सर पे डाल करके अपने चेहरे को धो लेना है उसके बाद में ही उसके सामने जाना है वो हमेशा हमेशा के लिए इस्तरी आपके प्यार में दिवानी हो जाएगी आपके बिना नहीं रहा पाएगी बहुत ही आसान है बहुत ही जबदस्त है उसके बाद में तो कोई भी इस्तरी हो पलवर में आपसे महवत करना सुल कर देगी यदि आपको समझने में जहां भी दिकत हुआ है नीचे कमेंट कीजिए कि हम आपकी मदद करेंगे और यदि आप हमारी चैनल बनाए है तो प्लेज में चैनल को सस्काब जरूर कीजिएगा ताकि जितने भूर रहेंगे सर्चे पहला आपकी के पास में जाएगा